हाय स्टूडेंट स्टूडेंट्स इस वीडियो में क्लास टेंथ का गोदली भाग टू का सेकेंड चैप्टर विष के दांत पढ़ा रहा हूँ। तो आगे कंटिन्यू करते हैं। वीडियो बनाते समय कोई प्रॉब्लम आ जाता है, इसलिए बिना बोले रोकना पड़ता है। ठीक है, कोई बात नहीं। तो देखिए, तो खोखा जो है कासू, वो अपने गली के बगल वाले गली में जा पहुँचता है। वहाँ वो मदन को देखता है। मदन अपने पड़ोसियों के साथ खेलता खुलता रहता है, मतलब कि धूल मिट्टी में खेलता रहता है, ठीक है, और लट्टू नचा रहा था। खोखा ने देखा तो उसकी तबीयत मचल गई। मतलब कि जैसे ही खोखा ने देखा मदन को लट्टू नचाते हुए, तो वो लट्टू को पाने के लिए उसका मचल गया, यानी कि वो दौड़ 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 उठा। देखते नहीं बच्चा कोई नया चीज़ को देखता है तो उसको पाने के लिए लपक पड़ता है, दौड़ना शुरू कर देता है। उसी प्रकार से खोखा जो है सेन साहब का पुत्र, वो मदन को लट्टू नचाते हुए देखा और फर्स्ट टाइम देखा है कि लड्डू लट्टू नचाया जाता है, तो उसे पाने के लिए नचाने के लिए तड़प उठा और लड़क पड़ा, यानी कि उसके बाद दौड़ना शुरू कर दिया। अब इससे कहावत क्या है, तो ये देखिए, हंस कौवे की जमात में शामिल होने के लिए लड़क गया। ठीक है, खोखा जो है मदन के ग्रुप में की ओर दौड़ना शुरू किया, तो इसे कहावत यही निकला कि हंस जो है कौवे की जमात में शामिल होने के लिए लड़क गया। ठीक है, मतलब कि हंस यहाँ पे खोखा के लिए संबोधित किया जा रहा है और कौवा है तो मदन के लिए और उनके दोस्तों के लिए संबोधित किया जा रहा है। अब खोखा है, अब मदन के ग्रुप में शामिल होने के लिए जा रहा है, तो इसी को कहा गया कि हंस कौवे की जमात में शामिल होने के लिए लड़क गया। आगे देखिए, लेकिन आदत से लाचार उसने बड़े रोब के साथ मदन से कहा, हमको लट्टू दो दो, हम भी खेलेगा। खो कासू जो है खोखा, वो, वो आदत से लाचार है, यानी कि आदत उनका वही है कि वो सबसे कड़े आवाज़ में बात करता है, रौब से बात करता है, अहंकार से बात करता है। ठीक है, तो आज भी वो मदन से लट्टू मांगने के लिए भी रौब से ही बात कर रहा है। कैसे बात करते कर रहा है कि हमको लट्टू दो, हम भी खेलेगा। ठीक है, तो दूसरे लड़कों को कोई खास उज नहीं थी, वे खो खोखा को अपनी जमात में लेने के लिए फ़ायदे को नज़रअंदाज नहीं कर सकते थे। दूसरे लोग जो लड़के थे, यानी कि मदन के अलावा और भी जो लड़के थे, वो इस मौके के लिए इंतज़ार में थे और उनको कोई पाबंदी नहीं थी। ठीक है, मतलब कि कोई गीला नहीं था, शिकवा नहीं था उसको, उनको और फ़ायदा होने वाला था कि खोखा हमारे ग्रुप में शामिल हो जाएगा तो कुछ ना कुछ ज़रूर फ़ायदा हो ही जाएगा। अमीर घर का है, कुछ खर्चा पानी खर्चा पानी खर्चा कर ही देगा। ठीक है, इसका होता है ना। तो दूसरे लड़कों कोई खास उज नहीं था, कोई परेशानी नहीं था। ठीक है, पर उनके अपमानित प्रताड़ित लीडर मदन को यह बात कब मंजूर हो सकती? उसने छूते ही जवाब दिया, अबे भाग जा यहाँ से, बड़ा आया लट्टू खेलने वाला है भी लट्टू तेरे, जा अपने बाबा की मोटर पर बैठ। ठीक है, पर दूसरे लड़कों यानी कि मदन के ग्रुप का लीडर कौन था? मदन ही था, जो अपमानित प्रताड़ित यानी उसके पापा ने, उसके ड्राइवर ने कार छूने पर जो अपमानित किया था, प्रताड़ित किया था, जिसके कारण मदन को रात भर कुटाइया हुआ था, पिटाई हुआ था, बेचारा दर्द से उसको भूल नहीं पाया था। ठीक है ना, उसने तुरंत जवाब दे दिया। ठीक है, यानी कि इतना पिटाई कर उसको कोच बोलते हैं, नाराज़गी टाइप का वो हो गया हुआ था सेन साहब से या सेन साहब से जो भी है उसके संतान पुत्र जो भी उससे भी। ठीक है, तो वो ओपनली बोल देता है कि अभी जा भाग यहाँ से। खोखा बोलता है कि अभी भाग जा यहाँ से और बड़ा है लट्टू खेलने वाला इस टाइप से, और अपने बाबा की मोटर पे जा बैठ। अब देखो कासू तैस में आ गया। कासू तैस में आ गया मतलब कि तैस मतलब कि फॉर्म रूप में आ गया, नहीं होता कि लड़ाई से पहले लोग तैयारी करता उस टाइप से वो लड़ने के लिए तैयार में आ गया, यानी कि तैस में आ गया। वो उनका आदत था, आगे लिखा हुआ है कि वो इस उम्र में अभी छोटा है, चार पाँच साल का ही है, पर इस उम्र में उसको इतनी आज़ादी थी कि उसको आदत था कि वो नौकरों पर भी, अपनी बड़ी बहनों पर भी, किसी पे भी हाथ चला देता था और मजा किसी का मजाल नहीं कि उसे कुछ कह दे। ठीक है, यही आदत उसको घर में बना हुआ था और वहाँ भी गली में भी इसी आदत को बरकरार रखा। तो क्या होगा आगे देखिए, तो वो तैस में आ गया, उसने आओ ना देखा ताओ, यानी कि ना इधर देखा, भाई खोखा धनी आदमी है, ना वह इधर देखा ना उधर देखा, सोचा ना समझा, मदन को एक गुस्सा रसीद कर दिया, मतलब मदन को एक गुस्सा दे दिया। ठीक है, मतलब लट्टू मांगा था कासू ने मदन से कि दो मुझे नचाना है, मदन ने उसको मना कर दिया, कहा कि जाओ अपने बाबा के मोटर पे बैठो। पर मदन को गुस्सा आ गया, तैस में आ गया, वो बहुत गुस्सैल था। ठीक है, और सब पे भी हाथ छोड़ा था, यही आदत रहने के कारण हुआ मदन पे भी एक गुस्सा जमा देता है। ठीक है, अब बताइए चोर गुंडा डाकू होने वाला मदन भी कब मानने वाला था? भाई गरीब घर का था, जिसके बारे में सेन साहब बोलते थे कि ये चोर गुंडा डाकू होने वाला है, तो वो भी कौन, वो भी झट कासू पर टूट पड़ा ठीक है, वो भी झट कासू पे लड़ाई के लिए कूद पड़ा और दूसरे लड़के जरा इस हटकर इस द्वंद्व युद्ध का मजा लेने लगा। यानी कि मदन के और भी दोस्त लोग थे लोग थे वो इस लड़ाई से दूर हटकर और इस द्वंद्व युद्ध का मजा मजा लेने लगा। यानी कि लड़ाई होता है ना, देखता नहीं है, दो बच्चे लड़ाई करते तो बाकी सब लोग उसको देखने में इंजॉय फील करते, वैसी होने लगा। लेकिन यह लड़ाई हड्डी और मांस की है, बंगले के पिल्ले और गली के कुत्ते की लड़ाई थी। मतलब इस लड़ाई को जो मदन और कासू के बीच लड़ाई हो रहा था, इसको लेखक जो है नलिन मिर्चा शर्मा दर्शाते हैं कि ये लड़ाई सिर्फ मदन और कासू के बीच नहीं हो रहा है, यह लड़ाई हड्डी और मांस के बीच हो रहा है। हड्डी वाला हड्डी मदन को संबोधित करता है, क्योंकि मदन जो है गरीब घर का है, गली गरीब घर का है और उनको खाने पीने में थोड़ा प्रॉब्लम होता होगा, ठीक है, इसलिए उसके शरीर पे हड्डी है। लेकिन मांस जो है वो क्या बोलते हैं, कासू है, सेन साहब का पुत्र है मांस, और गिरधालाल का पुत्र है, है गिरधालाल का पुत्र है हड्डी, ठीक है। हड्डी और मांस में लड़ाई हो रहा है, ठीक है। मांस कहने का मतलब कि फूला उला जो खाओ का फूल नहीं जाता पाँव जैसा, उस टाइप से। फिर अगला है बंगले के पिल्ले और गली के कुत्ते की लड़ाई थी, यानी कि बंगले के कुत्ते कासू है और गली के कुत्ते मदन है, इन दोनों में लड़ाई हो रही है। तब देखते हैं कौन जीतता है, बंगले के कुत्ते जीतते हैं कि गली के कुत्ते जीतते हैं, यानी कि मांस जीतता है कि हड्डी जीतता है। अहाते में यही लड़ाई होती हुई हुई रहती तो कासू शेर हो जाता, वहाँ से तो एक मिनट बाद ही वो रोता हुआ जान लेकर भाग निकला। कह रहा है कि देखिए खास बात यह है और समझिए, कह रहा है कि यही लड़ाई जो गली में हुआ है और यह लड़ाई गली में ना होकर और सेन साहब के अहाते में हुआ होता, सेन साहब के नज़दीक में हुआ रहता तो कासू वहाँ पे शेर हो जाता, ठीक है, क्योंकि वहाँ पे गिरधर मदन जो है अपना कंट्रोल करता, क्योंकि जानता था, ठीक है, से वहाँ पे मारूंगा तो कुछ प्रॉब्लम हो सकता है, ठीक है, इसलिए कासू अहाते में लड़ाई होता तो वहाँ पे शेर था, लेकिन यहाँ गली है, गली में कोई किसी को नहीं पूछता, ठीक है। वहाँ से एक ही मिनट बाद हुआ तो रोता हुआ जान लेकर भाग निकला। उसके बाद लड़ाई हुआ कुछ एक मिनट बाद ही कासू वहाँ से भाग निकला और कहाँ जाता है तो और कहाँ गया। देखिए महल और झोपड़ी वाले की लड़ाई में अक्सर महल वाले ही जीतते हैं, पर उसी हालत में जब दूसरे झोपड़ी वाले उनकी मदद अपने ही खिलाफ करते हैं। ये भी देखिए कितना बड़ी पंक्ति बात कह गई है। करके देखिए जब भी भी लड़ाई होता है महल और झोपड़ी वालों में, महल यानी कि धनिक व्यक्ति में, झोपड़ी वाले जो गरीब व्यक्ति में, तो महल और झोपड़ी वाले में लड़ाई होता है तो अक्सर आप देखते हैं कि महल वाला ही जीतता है, यानी कि महल वाला ही जीतता है। अमीर और गरीब में लड़ाई होगा तो हमेशा अमीर वाला ही जीतता है, पर कब? जब गरीब ही लोग उनको मदद अपने खिलाफ करते हैं, ठीक है। जैसे महल झोपड़ी वाले की लड़ाई में अक्सर महल वाले ही जीतते हैं, पर उसी हालत में जब महल वाले ही, महल वाले मतलब जब झोपड़ी वाले ही उनकी मदद अपने ही खिलाफ करते हैं, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं ना, आ, जैसे कि अब ड्राइवर जो था सिंह साहब का शोफर, वो मदन गाड़ी को छूता है तो उसको धकेल देता है, जिसका वो घुटना फूट जाता है। तो ड्राइवर भी तो गरीबी था, मदन भी गरीबी था, ठीक है, यानी कि गरीब गरीब था। वो चाहता तो मदन को कार छुआ कर खुशी पूर्वक उसको जान देता, पर नहीं। यहाँ पे गरीब जो है शोफर ड्राइवर, वो वो अमीर का साथ देता है, गरीब का साथ नहीं देता है। तो उस पक्ष में क्या होता है कि महल वाला यानी कि अमीर पक्ष जीत गया, लेकिन गांव में क्या होता है, गली में या छोटे बच्चों में ऐसी अकल कहाँ है। छोटे बच्चों को बड़ा छोटा अमीर गरीब ये सब दिखाई नहीं देता, ठीक है, उनको में अकल नहीं है। उन्हें ना तो अपने दूरदर्मी लीडर की मदद की, ना अपने माता पिता के मालिक के लाडले की। हाँ, लड़ाई ख़त्म हो जाए तुरंत ही सहमते हुए तितिर बितिर हो गए। यानी कि कहा जा रहा है कि छोटे बच्चे जो हैं उनको इतनी अकल कहाँ है, वो दूरदर्मी लीडर की मदद की, मतलब कि वो नहीं सोचे कि जिसको मैं लड़ाई कर रहा हूँ वो बड़े घर का है, इसको कुछ कर दूंगा तो कुछ प्रॉब्लम होगा, चोट लग जाएगी तो, ठीक है। पर लड़ाई के समय ये सब नहीं सोचते, बस लड़ाई लड़ना है, लड़ते हैं जीतते हैं। हाँ, लेकिन लड़ाई ख़त्म होने के अपने आप को तितर बितर हो जाते हैं, कहते हैं अब क्या हो गया, बड़ा आदमी घर के आदमी को मारती है, अब क्या होगा, अब क्या होगा। यानी कि लड़ाई होते से, हो, होते समय ये सब फील नहीं आता, लेकिन लड़ाई ख़त्म हो जाता है तब ये फील आता है, ठीक है। तो इसके आगे मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा, तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना नहीं भूलिए, करते।